क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है Integration टेन की पावर थ्री एक्स और सीकेंड एक्स और डी एक्स ये वाला नहीं लगाना यहाँ पे। ये। क्योंकि हम, हमने इसे सब्सटीट्यूशन मेथड लगा के इसको सोल्व करना है, इसके Integration को। हम डायरेक्ट इनका Integration सोल्व नहीं कर सकते क्योंकि ये दोनों सेम ही फ़ंक्शन है ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन सब्सटीट्यूशन मेथड लगाने के लिए सबसे पहले ज़रूरी होता है कि हम उसे फ़ंक्शन और फ़ंक्शन के डेरिवेटिव की फॉर्म में लेके आएँ। तो इसलिए हमने टेन की पावर थ्री एक्स को टेन स्क्वायर एक्स और टेन एक्स में सेपरेट करके लिख दिया है। टेन स्क्वायर एक्स की वैल्यू दी होती है secant square x minus one, secant x और tan x. Secant square x let u is equal to secant x और ये मतलब ये है फ़ंक्शन, ये फ़ंक्शन है और ये फ़ंक्शन का डेरिवेटिव। तो जहाँ पे सीकेंट स्क्वायर एक्स है वहाँ पे you substitute करेंगे और जहाँ पे सीकेंट एक्स टेन एक्स है वहाँ पे d u, u square secant square x की जगह पे यू स्क्वायर माइनस वन और डी यू, ये सब्सटीट्यूट करने के बाद इसका Integration लेंगे और integration one by three u की power three minus u plus c. U को हमने किससे सब्सटीट्यूट किया था, सीकेंट एक्स से, तो आ, बाद में हम इसका आ, उस फॉर्म में, मतलब जिस फॉर्म में क्वेश्चन दिया होता है ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन फॉर्म में दिया हुआ था, तो दोबारा से उसी फॉर्म में हमने आंसर भी लिखना होता है। वन बाई थ्री सीकेंट की पावर थ्री एक्स प्लस का सी, ये इसका आंसर है। Thank you.